हलो फ्रेंट्स में हूँ राजीव आज हम देखेंगे क्याइसे एक्सिस बैंक का जो केडिट काट का लिमिट है और कैसे एक्सिटेंड करना है तो उसके लिए एक्सिस बैंक का जो लॉग इन यूजर आडी पासवार्ट देखर आपको लॉगिन होना होगा तो मेरा जो आडी पासवार्ट देखर लॉगिन हो जाता हूँ तो देखिए मेरा यूजर आडी पासवार्ट फिल कर दिये उसके बार लॉगिन में क्लिक करना होगा ठीक है तो देखिए लॉग इन हो गया ठीक है तो क्या करना होगा आपको एकाउंट में जाने के बाद नीचे आ जाई है कार्ट के अंदर केडिट का डेविट कार्ट तो आज हम देखेंगे केडिट कार्ट का जो लिमिटेशन है उसको केसे एक्स्टेंड करना है तो माई केडिट कार्ट में क्लिक करने के बाद इतना केडिट कार्ट होगा आपको इधर सो हो जाएगा देखिए मेरा केडिट कर देखा रहे तो आभी देखेंगे केडिट का इसका क्या है तो केडिट कार्ट करने के बाद गो में क्लिक करता हूं ठीक है उसके बाद आपको का करना हो गया एक्वंटर में जाने के बाद credit cards ठीक है तो my credit cards में में click कर दिया उसके बाद card अभी select है इसदा दो है तो select करना होगा manually मेरा credit card है तो इसके लिए selected है इसमें limit enhancement करना होगा ठीक है इसमें click करना करना होगा तो लिमिट इनेंस में क्लिक करने के बाद ऐसा आ जाएगा आपका एब लेबल के लिमिट 60,000 है ठीक है नियू केरिट कार्ड करेट लिमिट है 90,000 तो मैं टावजन करने के लिए इसमें आई जो करना होगा उसमें और नेक्ट्ट में क्लिक करना होगा ठीक है तो आभी एक OTP जिनरेट होगा जो रेइस्टर मोबाइल नमर होगा उसमें इक OTP आ जाएगा उसको तो मेरा OTP भी आ गया मैं इधर फिल कर देता हूं तो देखिए ओटीपी फिलकार्ट दे उसके बाद कॉन्फरम में क्लिक करना है अब एक बार चेक कर लेए डिट करना होगा ठीक है कर दो जाएगा उसके बाद इधार कार्ट डिटेल्स में क्लिक करने के बाद गों में क्लिक करना होगा तो देखिए इधर केडिट कार्ट का जो लिमिट है क्यास लिमिट केडिट कार्ट लिमिट दोनों ही एक्स्टेंड हो गया तो अगर आपको इंक्रीस करना है आपको केडिट का लिमिट तो अभी ये स्टेप फॉलो कीजिए और एक बाद अगर आपका जो अगर केडिट का न्यू लिमिटेशन मतलब ओफसन नहीं आ रहा है अगर आपको नहीं आ रहा है तो कुछ दिन ओट कीजिए और आपका टांजिक्शन अच्छा से कीजिए तो आपका भी ओफसन आ जाएगा तो अगर आपको ट्यूट्रियल अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए थैंक्यू फर वाचिंग